आज मैं बनाने जा रही हूँ कसूरी मेथी के आलू। तो देखते हैं इसके लिए मैंने क्या लिया है। यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन बॉयल्ड आलू। इनको आपको ऐसे काट लेना है, ना ज़्यादा पतला ना ज़्यादा मोटा। बहुत जल्दी बनने वाली सब्ज़ी है, पाँच मिनट में आप इस सब्ज़ी को बना सकते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। ये हम हमने आलू काट लिए हैं ऐसे। अब यहाँ पर मैंने ली है दो कड़छी के करीब कसूरी मेथी। इधर मैंने दो सर स्पून रिफाइंड ऑयल ले लिया है। यहाँ पर मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच जीरा। इसको हम थोड़ा सा भून लेंगे। अगर आपके घर में कोई एकदम से मेहमान आ जाए, आपके पास कोई सब्ज़ी ना हो, तो आप ये सब्ज़ी आराम से बना सकते हैं, बहुत जल्दी बन जाएगी। और यहाँ पर मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर, इसको भी मैं भून लूँगी। अब मैं डालूँगी कसूरी मेथी जो मैंने यहाँ पर ली है। इसको भी हम कम फ्लेम पे हमें इसे भूनना है, तेज़ फ्लेम पे नहीं भूनना, नहीं तो वो जल जाएगी। अब उसको एक तरफ करके हम इधर डालेंगे घी में थोड़ा सा हल्दी पाउडर, आधी चम्मच के करीब है। इसे भी आप इन सब में मिक्स कर लीजिए ऐसे ही मसालों को। अब दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डालूँगी इधर में। आप इसमें लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, जैसे भी आपका टेस्ट है। चटपटा खाना है तो आप उस हिसाब से इसमें मिर्च डाल सकते हैं। मैंने कम डाली है। और इधर डालूँगी मैं स्वाद अनुसार नमक, आधी चम्मच नमक लिया है यहाँ पर मैंने। अब यहाँ पर मैं डालूँगी थोड़ा सा अमचूर पाउडर। आप इसमें टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, बारीक बारीक काट के टमाटर भी इसके साथ भून सकते हैं। इधर मैंने डाल दिए वो आलू जो मैंने काटे थे। अब इन्हें हमें चलाना है, अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है इन सबको। सारा मसाला आपका आलूओं में लग जाना चाहिए। अब ऊपर से थोड़ा सा मैं ऐड कर दूँगी इसमें गरम मसाला। अब इसको आप चलाते हुए, आपको फ्लेम इसकी कमी रखनी है, तेज़ फ्लेम पे नहीं करना आपको ये। अब इसको मैं पाँच मिनट के लिए ढक दूँगी और बीच बीच में इसे चलाती रहूँगी, क्योंकि ये आलू थोड़े से भुने हुए अच्छे लगते हैं, तो इसे मैं पाँच मिनट के लिए भूनूँगी। आलू को हमें बीच में चला लेना है। दो से तीन मिनट हो गए हैं, आलू काफ़ी भुन चुके हैं। अभी मैं थोड़ी सी देर के लिए और इनको भूनूँगी। इसको मैंने ढक दिया है। देखिए आलू हमारे तैयार हो चुके हैं, कितने अच्छे लग रही है इसकी सब्ज़ी और बहुत टेस्टी लगते हैं खाने में। आप भी बनाइए, हमें बताइए आपको ये सब्ज़ी कैसी लगी।